अपने कार्यक्रम Motivational Speech में मुझे आमंत्रित करने के लिए आदरणीय एडवोकेट राजेंद्र अग्निहोत्री चाचा जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। साथियों, इस कार्यक्रम में मैं आप सभी को अपना संक्षिप्त परिचय देती हूँ। मैं कल्पना, जिला लखीमपुर खीरी से एक मध्यम वर्गीय परिवार से बिलोंग करती हूँ। पेशे से मैं एक अध्यापिका हूँ। अध्यापन कार्य के साथ साथ मुझे सामाजिक कार्य करने में भी बेहद रुचि है। विद्यालय में पढ़ाने के बाद मैं ट्यूशन पढ़ाती हूँ बच्चों को। हमारे ट्यूशन में वो बच्चे भी सम्मिलित हैं जिनकी आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, जो पैसे देने में बिल्कुल भी असमर्थ हैं। ऐसे बच्चों को मैं निःशुल्क ट्यूशन पढ़ाती हूँ। ट्यूशन के साथ साथ उन्हें अनेक गतिविधियों के द्वारा उन्हें जागरूक भी करती हूँ। इसके साथ ही पेड़ पौधे लगाना हो, जानवरों के प्रति देखभाल हो, गरीबों की सहायता हो, इन सभी में भी मैं कोशिश करती हूँ कि अपनी सहभागिता दूँ। इन्हीं सभी के चलते हुए पिछले एक साल से कोरोना काल के दौरान सभी संस्थाएँ बंद, सारे कार्य बंद। इस दौरान कोविड 19 अवेयरनेस क्विज प्रोग्राम में प्रतिभाग करके कम से कम मैंने पचास सर्टिफिकेट प्राप्त किए, जिनमें कई सम्मान पत्र भी सम्मिलित हैं। मिशन शक्ति हो, पर्यावरण जागरूकता अभियान जो था, और बेस्ट डॉटर अवार्ड, गरीबों की सहायता के प्रति दिया गया सम्मान पत्र सम्मान पत्र तो कई सम्मान पत्र भी मुझे प्राप्त हुए। तो कहने का मीन्स ये है कि हमें पहली बात तो यह है कि कभी भी खाली नहीं बैठना चाहिए। अपना कार्य करिए, आपका जो शौक है, हर व्यक्ति का कोई ना कोई शौक होता है, उस शौक को पूरा करिए। और एक बात कहना चाहूँगी कि कभी भी महिलाओं को इग्नोर नहीं करना चाहिए। महिलाएँ यदि परिवार में अपनी इच्छा ज़ाहिर करती हैं, फैमिली मेंबर्स को चाहिए कि अगर जो महिलाएँ अपनी बात को रख रही हैं वो बात सही है, तो आपको उनका सपोर्ट करना चाहिए, जिससे वे आगे बढ़ सकें।
कुछ नया कर सकें। महिलाएँ भी सोचती हैं कि घर के काम से अलग हटके भी मैं कुछ करूँ जिससे कोई नाम हो। हो सकता है उनकी भी कई रुचियाँ हो सकती हैं अलग अलग क्षेत्र में तो आपको उनका सपोर्ट करना चाहिए। अच्छा महिलाओं से भी एक बात कहना चाहूँगी। घर में चाहे कितनी भी वो जिद करती हो, लड़ती हो, झगड़ती हो, तेज़ बोलती हो, कुछ भी हो, लेकिन यदि आप कुछ अलग करना चाहती हैं, आप घर से बाहर जाती हैं तो सबसे बड़ी बात कि आप अपनी वाणी पर संयम रखें, अपने गुस्से को कंट्रोल रखें। और यदि आप ऐसा करती हैं तो हम कई होने वाली घटनाओं से भी बच सकते हैं। इसके बाद एक बात और कहना चाहूँगी कि जो भी आपकी भागदौड़ भरी ज़िंदगी है, ज़िंदगी में आप अपनी बिज़ी हैं, इस बिज़ी लाइफ से थोड़ा समय निकाल करके अपने बच्चों को अवश्य दीजिए। क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि आप अपनी ज़िंदगी में बिज़ी रहें, पैसे कमाने के चक्कर में रहें और आपके बच्चे को कोई दूसरा गलत राह बता रहा हो। ये बहुत ही दुखदायक होगा। मेरा भी एक बेटा है, मैं शाम को उसे एक डेढ़ दो घंटे तक का टाइम उसे देती हूँ। इस बीच उसे धार्मिक बातें सिखाती हूँ। उसे कई प्रकार के अभी छोटा है, उसे कई मंत्र श्लोक वगैरह, चौपाइयाँ सब कुछ हमने याद करवा रखी हैं। साथ में उसे अच्छे कार्य करने के लिए भी प्रेरित करती हूँ अभी से कि गरीबों की सहायता करो, जानवरों के प्रति दया रखो। तो यही चीज़ चाहती हूँ कि आप सभी भी अपने बच्चों को थोड़ा समय दीजिए, उन्हें अच्छी अच्छी शिक्षा दीजिए, जो कि आने वाले समय में बहुत ही लाभप्रद होंगी। इसी के साथ।